तो आज यार हम लोग देखने वाले हैं Depth-first Search। पिछले वीडियो में देखा था ब्रेड्थ फर्स्ट सर्च। अब ये Depth-first Search क्या चीज़ है, सबसे पहले इस बारे में बात करता हूँ। देखो यार, Depth-first Search कोई ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं है, ये सिर्फ ग्राफ को ट्रैवर्स करने का एक तरीका है, ठीक है। जिस तरह से हम लोगों ने देखा था ब्रेड्थ फर्स्ट सर्च एक ग्राफ को ट्रैवर्स करने का तरीका था, उसी तरह से ये भी ग्राफ को ट्रैवर्स करने का ही तरीका है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। तो graph traversal जब हम करते हैं तब Depth-first Search और ब्रेड्थ फर्स्ट सर्च हम लोगों ने देखा था कि दो मुख्य रूप से हमारे पास तरीके होते हैं traversal करने के, ठीक है। तो यहाँ पर हमने बी एफ एस को तो देख लिया था, ठीक है। अब हम DFS को देखने वाले हैं। तो ये तीनों बातें तो यार आप लोग को मालूम है, मुझे पता है, ठीक है। अब DFS में क्या करते हैं, DFS में हम लोग स्टार्ट करते हैं एक नोड के साथ और एक्सप्लोर करते हैं उसके कनेक्टेड वर्टिसेस और डीप जाने की कोशिश करते हैं। डीप जाते हैं, डीप जाते हैं, डीप जाते हैं और फाइनली एक टाइम ऐसा आता है कि जब हमें एक ऐसा नोड मिल जाता है कि जो कि ऑलरेडी एक्सप्लोर हो रखा है, तो हम वापस आते हैं और जो ट्रैवर्सल्स हमने सस्पेंड कर रखे हैं उनको हम दोबारा से करते हैं। अब कई लोगों को ये लगेगा यार मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ, ये क्या बोल दिया मैंने, बट मैं आप लोगों को यहाँ पर बताता हूँ। देखो जो DFS होता है, जो BFS होता है, B F S, B F S से कंपेयर करता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं BFS से कंपेयर करना चाहता हूँ इस चीज़ को। BFS, अगर मान लो ये ग्राफ है, ठीक है, मैं कुछ नोट्स बना रहा हूँ, ज़रूरी नहीं है ये जो नोट्स मैं बना रहा हूँ इनको मैं मार्क करूँ, इनके अंदर कुछ लिखूँ मैं, बट let us assume कि ये कुछ इस तरह से एक ग्राफ है, ठीक है। अब अगर मैं BFS कर रहा हूँ तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले ये वाला नोड यहाँ से अगर स्टार्ट करूँगा तो सबसे पहले मैं इसकी सारी कनेक्टेड वर्टिसेस को विजिट करूँगा, यानी कि इसको विजिट करूँगा, इसको विजिट करूँगा और इसको विजिट करूँगा, ठीक है। लेकिन अगर मैं DFS कर रहा हूँ तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ से स्टार्ट करूँगा, फिर यहाँ चला जाऊँगा, फिर यहाँ चला जाऊँगा, फिर यहाँ चला जाऊँगा। अब यहाँ मैं डेड एंड पे आ चुका हूँ तो मैं वापस जाऊँगा, वापस जाऊँगा, वापस जाऊँगा, फिर यहाँ जाऊँगा, फिर यहाँ जाऊँगा, फिर यहाँ जाऊँगा और पूरा ग्राफ ट्रैवर्स हो जाएगा। मुझे पता है कई लोगों को एट this point ये चीज़ बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग लग रही होगी, बट आगे चलो मेरे साथ और मैं गारंटी देता हूँ इस बात की कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा क्लियर होने वाली हैं चीज़ें। तो प्रोसीजर समझ लेते हैं सबसे पहले, बिल्कुल डायरेक्ट पॉइंट पे आऊँगा क्योंकि इतनी बड़ी चीज़ है नहीं है, ट्रैवर्स करने का एक तरीका है, टू the point बात करूंगा, एकदम पॉइंट पे आता हूँ, ठीक है। तो देखो यार, हमें क्या करना है कि स्टार्ट करना है by putting any one of the graph's vertices on top of a stack. इससे पहले हम स्टैक की बात करें और प्रोग्रामेटिक प्रोसीजर की बात करें, मैं बहुत ही सिंपल सा प्रोसीजर बताता हूँ आपको कि किस तरह से काम करता है DFS। अब देखो, मान लो मैंने यहाँ पर ज़ीरो से स्टार्ट किया, ठीक है, तो मैं यहाँ पर अपना विजिटेड एरे बनाऊंगा, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ विजिटेड, और ये जो विजिटेड लिस्ट कह लो, एरे कह लो, इसके अंदर मैं क्या करूँगा, मैं एक नोड से स्टार्ट करूँगा। मान लो मैंने ज़ीरो से स्टार्ट किया, ठीक है, मान लो ज़ीरो से स्टार्ट किया, मैं इसमें ज़ीरो लिख दूंगा, ठीक है। ज़ीरो से स्टार्ट करके मैं जाऊँगा वन की तरफ, ठीक है, मैं लिख दूंगा वन, ठीक है। इसके बाद मैं वन से जाऊँगा टू की तरफ, ठीक है, मैं लिख दूंगा टू। टू से मैं थ्री भी जा सकता हूँ, फोर भी जा सकता हूँ, मेरी मर्जी, मैं थ्री जाऊँगा, ठीक है।
मैं यहाँ पर थ्री चला जाऊँगा, ठीक है। थ्री से मैं कहाँ जा सकता हूँ, थ्री से मैं फोर जा सकता हूँ, मैं फोर जाऊँगा, ठीक है। फोर से मैं फाइव जा सकता हूँ, मैं यहाँ पर फाइव जाऊँगा। लेकिन जब मैं फाइव जाऊँगा तब मुझे रियलाइज़ होगा कि यार आगे जाने के लिए कुछ है ही नहीं, तो मैं पीछे आऊँगा एक कदम, जहाँ से मैं आया था, मैं इस डायरेक्शन से आया था, मैं इसी डायरेक्शन से वापस जाऊँगा, ठीक है। और मैं वापस से फोर पर आ जाऊँगा। फोर पर मुझे रियलाइज़ होता है कि मैं छः पर जा सकता हूँ, तो मैं छः पर जाऊँगा और मैं इस तरह से छः पर चला जाऊँगा। लेकिन जब मैं छः पर हूँ तब मुझे रियलाइज़ होता है कि यार मैं छः से आगे कहीं जा ही नहीं सकता, ये तो एक डेड एंड टाइप से आ चुका है। तो मैं वापस जाऊँगा जहाँ से मैं आया था, जिस रास्ते आया था उसी रास्ते वापस जाऊँगा। ये नहीं कि छः से आप ज़ीरो पहुँच गए, नहीं, जिस रास्ते आप आए थे उस रास्ते वापस चले जाओ। मैं फोर पे आ गया, ठीक है, इसी रास्ते वापस जाकर मैं फोर पे आ गया। अब एक बार मैं फोर पे आ गया तो मैंने रियलाइज़ किया हाँ यार मैं यहाँ से टू पे जा सकता हूँ। और जब मैं टू पे आया तब मैंने रियलाइज़ किया कि यार मैं कहीं जा ही नहीं सकता, या मैं डेड एंड पे आ चुका हूँ। फिर मैं वापस आऊँगा, अपने पास से वापस आऊँगा, वापस आते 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 मैं वापस से यहाँ पर आ जाऊँगा और DFS जो है वो ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि सारे नोड्स हमने विजिट कर लिए हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा लेमन टर्म्स वाला प्रोसीजर कि DFS किस तरह से काम करता है। बट एक कंप्यूटर को जब आप देंगे कमांड, अगर आप कंप्यूटर से करवाना चाहते हैं DFS, तो ये अप्रोच नहीं होगा। वहाँ पर क्या अप्रोच होगा, अगर आप लोग एक कंप्यूटर से DFS कराना चाहते हैं, वहाँ पर आप स्टैक को यूज़ करोगे। और कमाल की बात यह है कि जब हम कंप्यूटर में कोड लिखते हैं सी लैंग्वेज के अंदर DFS का, तो वहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट हम लोग को मिल जाती है स्टैक। बड़ी कमाल की बात है ये, और आपको सुन के भी मज़ा आ रहा होगा कि यार DFS में स्टैक ऑलरेडी मिल जाती है, वाओ, ठीक है। और कैसे होता है ये सब ये मैं बताता हूँ। देखो यार, फंक्शंस ऑलरेडी स्टैक्स को यूज़ करते हैं, ये बात मैंने पहले भी बता रखी है, उसी को यूज़ करके हम DFS के प्रोसीजर को लिखेंगे। बट अभी प्रोग्रामेटिक प्रोसीजर को समझ लेते हैं DFS के। पहला जो पॉइंट है वो है start by putting any one of the graph's vertices on top of a stack, ठीक है। प्रोसीजर कहता है एक स्टैक ले लो। स्टैक क्या होता है? बाल्टी, बाल्टी होता है स्टैक, और बाल्टी के अंदर सामान डालते रहो, जो सबसे आखिर में डाला वो सबसे पहले निकलेगा, ठीक है। इसके बाद take the top item of the stack and add it to the visited list, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, एक नोड डालना है। मैंने ज़ीरो डाल दिया, ठीक है, मैंने ज़ीरो डाल दिया। कोई भी नोड डाल सकता हूँ, वन भी डाल सकता था, टू भी डाल सकता था। अभी कह रहा है कि जो डाला उसको निकालो, ठीक है, जो डाला उसको निकालो, निकाल देते हैं, निकाल दिया ज़ीरो को बाहर, ठीक है। ज़ीरो अभी यहाँ से स्टैक से निकल चुका है, ज़ीरो को बाहर निकाला और ज़ीरो से कनेक्टेड जितनी वर्टिसेस हैं सबको डाल दो स्टैक के अंदर, किसी भी ऑर्डर में। मैं डाल देता हूँ वन टू थ्री को, वन टू थ्री, ठीक है। अभी वन टू थ्री हमारी स्टैक के अंदर है। मैं थ्री टू वन भी डाल सकता था, मैं कुछ इस तरह से भी डाल सकता था कि जो मेरी स्टैक है उसके अंदर सबसे एंड में थ्री हो, फिर टू हो, फिर वन हो, किसी भी ऑर्डर में, मतलब किसी भी ऑर्डर में, कोई यहाँ पर हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, ठीक है। लेकिन जब डाल दिया आपने एक बार तो आप निकालोगे किसको, जो सबसे एंड में डाला है, ठीक है, इसको निकालोगे वन को, ठीक है। और विजिटेड में क्या क्या आता जाएगा आपके, विजिटेड में सबसे पहले तो ज़ीरो आ गया, फिर जो जो स्टैक से निकालते जा रहे हो वो विजिटेड में आते जाएंगे। वन निकाल दिया आपने एक बार तो ये विजिटेड में आ गया, ठीक है।
अब वन आपने निकाला तो आपको ये प्रोसीजर फिर से करना पड़ेगा कि top item of the stack आपको निकालना है और उसको and add it to the visited list. इसके बाद जितने भी आइटम इससे कनेक्टेड हैं और विजिटेड नहीं है उनको आप डाल दोगे किसमें, स्टैक में। तो अगर हम वन की बात करें तो आप देखो कि वन से कनेक्टेड है टू और ज़ीरो। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, ज़ीरो क्योंकि विजिटेड लिस्ट में ऑलरेडी है, टू विजिटेड लिस्ट में नहीं है, इसलिए हम टू को स्टैक में डाल देंगे, ठीक है। और टू तो स्टैक में ऑलरेडी मौजूद है तो टू को पॉप आउट करेंगे और पॉप आउट करने के बाद टू को विजिट कर लेंगे। फिर सेम चीज़ टू के साथ करेंगे, टू में जो जो कनेक्टेड वर्टिसेस हैं उनके लिए हम सेम प्रोसीजर को अपनाएंगे और इस प्रोसीजर को रिपीट करेंगे, ठीक है। इसके बाद क्या होगा कि अगर मैं पहली स्टेप लगाऊं इस पर्टिकुलर ग्राफ में, जो ग्राफ आपको दिख रहा है राइट हैंड साइड में, तो आप देखो मैंने क्या किया कि ज़ीरो से स्टार्ट किया, मैंने ज़ीरो को स्टैक में डाल दिया तो ज़ीरो मेरी स्टैक के अंदर आ चुकी है, आप देख सकते हो। अब मैं क्या करूँगा कि स्टार्ट करूँगा by putting any one of the graphs vertices, और इसके बाद मेरा सेकंड स्टेप है take the top item of the stack and add it to the visited list. So zero भी विजिटेड में आ गया, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। ये काम हो गया। ज़ीरो से जितने कनेक्टेड है उन सबको अब मैं डालूंगा स्टैक के अंदर। वो कौन है, वन टू और थ्री। आप देखो वन टू और थ्री सब स्टैक के अंदर जाएंगे किसी भी ऑर्डर में, ठीक है। एक बार मैंने ये कर दिया, यानी कि वन टू थ्री को किसी भी ऑर्डर में स्टैक में डाल दिया, जो टॉप मोस्ट एलिमेंट है उसको मैं पॉप आउट करूँगा, ठीक है। टॉप मोस्ट एलिमेंट को पॉप आउट करूँगा और पॉप आउट करने के बाद विजिटेड में डाल दूंगा और उससे कनेक्टेड जो जो हैं नोड्स उनको मैं स्टैक में डालूंगा, ठीक है। और विजिटेड भी नहीं होनी चाहिए, वो ज़ीरो विजिटेड है इसलिए नहीं डालूंगा। टू को मैं डाल दूंगा स्टैक के अंदर, ठीक है। तो मैं टू को स्टैक के अंदर डाल दूंगा यहाँ पर वापस से, ठीक है। अब क्या होगा, टू को मैंने डाल दिया, अब टू को पॉप आउट करूँगा, ठीक है। तो ये विजिटेड हो गया, ये विजिटेड हो गया, टू भी विजिटेड हो जाएगा क्योंकि मैंने टू को पॉप आउट किया। लेकिन स्टैक में कौन कौन आने चाहिए, ज़ीरो वन थ्री और फोर। ज़ीरो और वन विजिटेड है इसलिए थ्री और फोर आएंगे, ठीक है। तो मैं थ्री और फोर को डाल देता हूँ। मैं फोर को पॉप आउट करूँगा स्टैक में से और फोर को विजिटेड में डाल दूंगा, ठीक है। फोर को विजिटेड में डाल दिया मैंने, ठीक है। फोर विजिटेड हो गए। अब स्टैक में किस किस को डालूंगा, थ्री फाइव और सिक्स को डालना चाहिए मुझे क्योंकि ये विजिटेड नहीं है। थ्री फाइव और सिक्स को मैं डाल दूंगा, ठीक है। मैं किसको पॉप आउट करूँ, मैं सिक्स को पॉप आउट करता हूँ, ठीक है। और सिक्स को मैं यहाँ पर लिख दूंगा। सिक्स भी विजिटेड हो गया। सिक्स से कोई ऐसा कनेक्टेड है जो अनविजिटेड है? नहीं, नहीं है कनेक्टेड सिक्स से ऐसा कोई भी नोड जो कि अनविजिटेड है, ठीक है। इसलिए मैं क्या करूँगा, अगला पॉप आउट करूँगा जो कि फाइव है, ठीक है। किसको पॉप आउट करूँगा मैं, अगले को पॉप आउट करूँगा जो कि फाइव है, और इसको मैं विजिटेड की लिस्ट में डाल दूंगा। और इससे कनेक्टेड कोई ऐसा नोड नहीं है जो कि हमारा अनविजिटेड हो, ठीक है। इसलिए मैं क्या करूँगा, थ्री को पॉप आउट करूँगा। थ्री को मैं विजिटेड की लिस्ट में डाल दूंगा, ठीक है। थ्री को विजिटेड की लिस्ट में डाल दूंगा, इससे कोई कनेक्टेड ऐसा नोड नहीं है जो विजिटेड ना हो। सिमिलरली थ्री हो चुका है, थ्री हो चुका है, टू के साथ भी हमने कर लिया है, टू भी हो चुका है, ठीक है। तो टू को भी मैं हटा दूंगा, ठीक है।
और फाइनली हमारी स्टैक एम्प्टी हो चुकी है और इस तरह से आप लोग देख सकते हो कि हमारा ये जो traversal है ये एक DFS traversal आ चुका है। क्या यही DFS traversal जो मैंने आपको तरीका पहले बताया था उससे भी आ सकता था? हाँ आ सकता था। आप ज़ीरो से स्टार्ट करो, ठीक है, आप ज़ीरो से स्टार्ट करो, वन पे जाओ, ठीक है, वन के बाद टू पे जाओ, टू के बाद फोर पे जाओ, फोर के बाद आप सिक्स पे चले जाओ, सिक्स पे डेड एंड मिला वापस आओ। अब फोर से आप जा सकते हो, सिक्स पे गए हो, वापस से आप फोर पे आ गए, इसके बाद आप फाइव पे जा सकते हो, ठीक है, फाइव पे जाने के बाद आपको वापस आना पड़ेगा और उसके बाद आप थ्री पे आ जाओगे। तो ये एक वैलिड DFS traversal बन चुका है, ठीक है। आई होप समझ में आ गया, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है और स्टैक्स के साथ प्रोग्रामेटिकली इसको लिखना और भी आसान बन जाता है, ठीक है। तो यार ये आपकी स्क्रीन पर अभी स्यूडो कोड है DFS का, जो कि आप लोग यूज़ कर सकते हो अगर आप लोग कोड करना चाहते हो सी लैंग्वेज में DFS को, वरना अगले वीडियो में तो यार मैं आपको कराने ही वाला हूँ DFS को कोड सी लैंग्वेज में। हम लोग ध्यान से देखेंगे, बहुत ही अच्छे से डिटेल में देखेंगे कि किस तरह से DFS को कोड किया जा सकता है। सो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.